पिछले ग्यारा दिनों में राम आया अलग अलग भाषा में अलग राज्यों से मुझे विशेश रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशिद करते हुए रुश्यों ने कहा है रमन्त यश्मिन हिती रामह हर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस मृतियों में पर्वत से लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाय हुए हर यूग में लोगों ने राम को जीया है हर यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस जीवन प्रवा की तरह निरन तर बहता रहता है प्राचिन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असीम है और रामायन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है प्रिये देश वाचियों आज इस एक्तिहासिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारिया और समर्पन की वज़े से आज हम ये शुब दिन देख रहे हैं राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्था करके दिखाई है उन अंगिनत राम भक्तों के उन अंगिनत कारसेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रणी है साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का ख्षन तो है लेकिन इसके साथ ही ये ख्षन भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी ख्षन है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं बिनए का भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ठ अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजी हुई गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्किल परिस्थित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भाउकता के साथ खोला है वो ये बताती है कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है